Hello Friend's, agar aap ek hi mobile phone से instagram के कई सारे मल्टीपल अकाउंट चलाना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो आपको बताने वाला हूं कि instagram के एक ही एप्लीकेशन में आप कई सारे मल्टीपल अकाउंट कैसे चला सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। साथ ही इस चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। instagram के एक ही एप्लीकेशन से मल्टीपल अकाउंट चलाने के लिए सबसे पहले हम instagram एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसे सबसे पहले किसी भी आईडी से login कर लेंगे। login करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर नीचे की ओर आपको प्रोफाइल का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा और आप अपनी प्रोफाइल पर आ जाएंगे। यहाँ पर मल्टीपल अकाउंट चलाने के लिए दो ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला ऑप्शन है यूज़र नेम पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है ऐड अकाउंट, इस पर क्लिक करके आप मल्टीपल अकाउंट चला सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन आपको थ्री लाइन का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फर्स्ट ऑप्शन मिल जाता है सेटिंग का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे से दूसरे नंबर पर ऑप्शन मिल जाता है ऐड अकाउंट का, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करके भी आप एक ही instagram एप्लीकेशन से कई सारे मल्टीपल अकाउंट शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपनी दूसरी आईडी को login करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पहला ऑप्शन है login to existing account. अगर आपको ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है तो फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करके उसे login कर सकते हैं। और इसके नीचे आपको ऑप्शन देता है क्रिएट ए न्यू अकाउंट। अगर आप नया अकाउंट बनाना चाहते हैं तो क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करके नया अकाउंट बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपने दूसरे अकाउंट को login करना चाहता हूँ तो login टू एक्साइटिंग अकाउंट पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, स्विच अकाउंट और साइन अप। यहाँ पर स्विच अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आप login के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन मिल जाता है Phone number, Email address या यूज़र नेम। जो भी आपकी आईडी का Phone number या Email address है वो यहाँ पर टाइप करेंगे और जो भी आपकी आईडी का पासवर्ड है उसे यहाँ पे टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद login के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। login पे क्लिक करते ही आपके एक ही एप्लीकेशन में दो अकाउंट login हो जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दूसरे अकाउंट की आईडी पासवर्ड को टाइप कर लिया है। टाइप करने के बाद login के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ही instagram के एप्लीकेशन में दूसरा अकाउंट login हो चुका है। तो इस तरीके से आप एक ही एप्लीकेशन में कई सारे अकाउंट login कर सकते हैं। अब आप जिस भी अकाउंट को यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ करने के लिए प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप अपनी प्रोफाइल पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ऊपर की ओर यूज़र नेम देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपके जितने भी अकाउंट login है वो आपके सामने आ जाएंगे। अब जिस भी अकाउंट को यूज़ करना चाहते हो उसे यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मेरा दूसरा अकाउंट login हो चुका है। अब आप इसमें रील भी देख सकते हैं या किसी से चैट करना चाहें चैट भी कर सकते हैं और कोई भी पोस्ट डालना चाहें तो पोस्ट भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक ही एप्लीकेशन में कई सारे अकाउंट login कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।